तो आज हम एक नया कॉन्सेप्ट शुरू करने वाले हैं और नेक्स्ट कुछ वीडियोस में उसी के ऊपर थोड़ी डिस्कशन करेंगे हम लोग, ठीक है। और जो नया कॉन्सेप्ट हम शुरू करने वाले हैं वो होगा कॉन्सेप्ट ऑफ capacitor, कि भाई capacitor क्या होता है, ठीक है। तो capacitor उन कॉन्सेप्ट्स में से है जिसने एटलीस्ट पर्सनली मेरे को बहुत परेशान किया था जब मैं इसको पढ़ रहा था। आई मीन, capacitor बनाते कैसे हैं, उसकी capacitance निकालते कैसे हैं, सीरीज पैरेलल, वो सब समझ में आता था मेरे को, वो सब निकाल लेता था मैं। लेकिन जो दो चीज़ें मेरे को परेशान कर रही थी वो ये थी कि भाई capacitor होता क्या है और क्यों चाहिए अपने को, क्यों ज़रूरत है इसकी अपने को। कोई बोलता था कि भाई capacitor में चार्ज स्टोर होता है, कोई बोलता था कि एनर्जी स्टोर होती है, कोई बोलता है ये Battery की तरह होता है, राइट। तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन थी, राइट। तो होपफुली इस वीडियो में हम उन सब क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से कि भाई capacitor होता क्या है। तो capacitor एक ऐसा डिवाइस है जिसमें आप एनर्जी स्टोर करते हो। काफ़ी बार आपको बताया जाता है कि भाई capacitor में आप चार्ज स्टोर करते हो, जो बिल्कुल बिल्कुल गलत है। जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे देखेंगे कि भाई वो गलत क्यों है, लेकिन अब के लिए आप इतना दिमाग में अच्छी तरह से बिठा लीजिए कि भाई capacitor में एनर्जी स्टोर होती है। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि आप इसको कहीं पे टैटू वैटू करवा लीजिए कि भाई capacitor स्टोर्स एनर्जी, capacitor में एनर्जी स्टोर होती है, ठीक है। तो अगर capacitor में एनर्जी स्टोर होती है तो आप मेरे को फटाक से पूछोगे भाई देन capacitor और Battery में फ़र्क क्या है, जो बहुत ही जायज़ वैलिड क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो उसको आंसर करने के लिए हमने एक टेबल ड्रा किया जिसमें हम जल्दी से Battery और capacitor के बीच में कंपैरिजन करेंगे, दोनों का कंपैरिजन करेंगे, देखेंगे कि भाई दोनों में सिमिलैरिटीज़ क्या हैं, यानी कि एक जैसी चीज़ें, एक जैसापन क्या है और डिफरेंसेस क्या हैं दोनों के बीच में, दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हैं, ठीक है। तो पहले देखते हैं कि भाई सिमिलैरिटीज़ क्या हैं, एक जैसापन क्या है। तो जैसे हमने अभी बोला कि भाई capacitor और Battery जो दो हैं दोनों में एनर्जी स्टोर होती है, तो दोनों एनर्जी के स्टोर हाउस हैं, ठीक है। दूसरी बात यह है कि भाई दोनों को जब आप किसी सर्किट में लगाते हो तो potential difference क्रिएट करते हैं, और सिमिलैरिटीज़ जो हैं, जो एक जैसापन मोस्टली यहीं पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो भी देखते हैं कि वो एक दूसरे से अलग कैसे हैं, ठीक है। तो इवन तो दोनों के दोनों जो है एनर्जी को स्टोर करते हैं, लेकिन जिस तरह से वो एनर्जी को रिलीज करते हैं वो डिफरेंट है, एक दूसरे से अलग है। जिस तरह से वो एनर्जी को स्टोर करते हैं वो भी अलग है, और जितनी एनर्जी वो स्टोर करते हैं वो भी अलग है, और कुछ और डिफरेंसेस भी हैं। और जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगा हम इन सब पे बात करेंगे, ठीक है। तो जैसे हमने भी बोला कि भाई Battery और capacitor के बीच में एक डिफरेंस क्या होता है कि जिस तरह से वो एनर्जी को रिलीज करते हैं, और ये Battery और capacitor के बीच में एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, बहुत ही बड़ा फर्क है, और इसको भी हम एक एग्जाम्पल के थ्रू देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक डैम है, बांध है, जहाँ पे मैंने बहुत सारा पानी स्टोर किया हुआ है, ठीक है। तो इस बांध के बहुत सारे इसके पास छोटे छोटे दरवाजे हैं जिनको खोल के मैं पानी को रिलीज़ कर सकता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, एक दरवाजे को खोलता हूँ तो कुछ पानी निकलना शुरू हो जाएगा। अब जब तक इस बांध में पूरा का पूरा पानी ख़त्म नहीं होता, जितना पानी यहाँ से निकला मोर और लेस कांस्टेंट रहेगा वो, राइट। तो हुआ क्या यहाँ, हो क्या रहा है यहाँ पे? यहाँ पे आपके पास एनर्जी स्टोर हुई है, पानी डैम में क्या एनर्जी है उसमें, राइट। तो एनर्जी स्टोर हुई है और more or less constant energy release हुई जा रही है जब तक इसमें पूरी की पूरी एनर्जी खत्म नहीं हो जाती। तो जब Battery आप लगाते हो सर्किट में, मोर और लेस ऐसे ही काम करता है वो, वो कांस्टेंट पोटेंशियल सप्लाई करता है सर्किट में, या फिर more or less constant current supply करता रहेगा जब तक पूरा का पूरा जिसमें एनर्जी जो खत्म ना हो जाए। तो Battery ऐसे काम करता है। तो अब अगर मैं बाँध को तोड़ दूं तो क्या होगा? बाँध को तोड़ना नहीं चाहिए और बाँध तोड़ने भी नहीं चाहिए क्योंकि उससे बहुत नुकसान होता है, लेकिन हम ख्यालों में तोड़ रहे हैं, राइट। तो अगर मैं बाँध को तोड़ दूं तो क्या होगा? फटाक से पूरा का पूरा पानी रिलीज हो जाएगा, एकदम सैलाब आ जाएगा। तो हुआ क्या, आपने फटाक से बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज कर दी। तो capacitor भी ऐसा कुछ काम करता है, वो थोड़े से टाइम में बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज कर देता है। और यहीं पे capacitor का एक बहुत बड़ा एप्लीकेशन है। काफ़ी बार आप चाहते हो कि आप थोड़े से टाइम में बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज करो, और वहाँ पे capacitor का एक बहुत बड़ा एप्लीकेशन है, ठीक है। तो capacitor ऐसे कुछ काम करता है, ठीक है। तो ये हमने डैम का सहारा लिया, ये आपको इन दोनों के बीच में फ़र्क को थोड़ा बड़ा चढ़ा के दिखाने के लिए किया है, ठीक है। इन दोनों के बीच में छोटे छोटे बहुत ज़्यादा वो डिफरेंसेस हैं। फॉर एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल को देख के आपको लग रहा होगा कि भाई capacitor और Battery में same amount of energy store हो सकती है, वैसा नहीं है। यानी capacitor में जनरली Battery के मुकाबले बहुत कम एनर्जी स्टोर होती है, और capacitor में से एनर्जी निकालने से पहले उसको आपको चार्ज करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक Battery है, Battery को अपने सर्किट में लगाया तो इमीडिएटली एनर्जी देना शुरू कर देता है, क्योंकि एनर्जी Battery में केमिकल रिएक्शन के कारण प्रोड्यूस होती है। लेकिन capacitor में से एनर्जी निकालने से पहले उसको आपको चार्ज करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, और आपके पास एक फ्लैश वाला कैमरा है, जब आप फ्लैश यूज़ करते हो तो क्या हो रहा है, पीछे capacitor है, capacitor इमीडिएटली बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज करता है। लेकिन एक बार उसने एनर्जी रिलीज कर दी तो दोबारा फ्लैश यूज़ करने से पहले आपको उसको चार्ज करना पड़ता है। तो जो Battery आपके कैमरा में Battery होती है उसको चार्ज करती है, इसलिए आप कंटिन्यूसली दो या तीन फ्लैश यूज़ नहीं कर पाते हो। एक और एग्जाम्पल आपने देखा होगा मूवीज़ या सीरियल्स में, अगर किसी को हार्ट अटैक आ गया है तो डॉक्टर वो कुछ प्लस टाइप चेस्ट पे लगाता है, वो capacitors होते हैं। जनरली वो दो मिली सेकेंड के अंदर कुछ साढ़े तीन सौ जूल्स टाइप की एनर्जी रिलीज करते हैं। तो आपने देखा होगा जैसे डॉक्टर एंटर करता है ऑपरेशन थिएटर में, वो चलाना शुरू कर देता है नर्स पे कि भाई चार्जिंग पे लगा दो, चार्जिंग पे लगा दो, तो वो capacitor को चार्ज करने को बोल रहे हैं, ठीक है। तो भी जल्दी से देखते हैं कि भाई इस capacitor की ज़रूरत क्यों आन पड़ी थी अपने को, क्यों चाहिए था capacitor, ठीक है। तो हमने अब तक जितना भी पढ़ा कि भाई चार्ज होता है उसके कारण electric field प्रोड्यूस होती है, पोटेंशियल होता है उसके कारण। तो अगर आपने गौर से इन टॉपिक्स को पढ़ा या समझा है तो आपको उसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम, दिक्कत, ड्रॉबैक नज़र आएगी। वो ये कि भाई जो स्टैटिक चार्ज होता है ये टिकता नहीं है, बड़ी जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है। मैंने किसी चीज़ को रब किया, ऐसा स्टैटिक चार्ज प्रोड्यूस किया, अगर पाँच मिनट के लिए हवा में रख दूँ उसको तो वो चार्ज गायब हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाता है फटाफट। तो मेरे को अगर आधे घंटे के लिए कोई चार्ज टिकाने का तो वो बहुत मुश्किल काम है, ठीक है। तो जब बहुत पहले लोगों को ये समझ में आया कि भाई चीज़ों को जब आप रब करते हो तो कुछ जादू टाइप होना शुरू हो जाता है, कुछ चीज़ों को वो अट्रैक्ट करते हैं, कुछ चीज़ों को रिपेल करते हैं। तो उन्होंने इसको एक मनोरंजन का साधन, एक एंटरटेनमेंट का जरिया बना दिया। तो शाम को जाके कुछ करतब वर्तब किया करते थे वो लोग स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी के साथ, राइट। लेकिन अगर आपको करतब करने का तो आपको चाहिए कि भाई चार्ज आधे पौने घंटे तक टिके।
जिस ऑब्जेक्ट को आप चार्ज कर रहे हो, राइट। तो चार्ज टिकता नहीं था, वो बड़ी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी उनके पास कि भाई चार्ज को कैसे टिकाया जाए, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम पे हॉलैंड में एक टाउन है, सिटी है जिसको लाइडन बोलते हैं, वहाँ पे एक प्रोफेसर था, वो भी इस पे काम कर रहा था। जब उसने सॉल्व किया इस प्रॉब्लम को तो जो सोल्यूशन था वो बना capacitor, जिसको पहले leyden jar भी बोलते थे, ठीक है। लेकिन जो मज़े की बात ये थी कि भाई जो सोल्यूशन निकाला उसने वो उसकी एक गलती के कारण निकला। उसने एक जब एक्सपेरिमेंट्स करा तो उसने एक गलती की, उस गलती के कारण उसको सोल्यूशन पता लगा, ठीक है। तो उस टाइम में लोगों को पता नहीं था कि भाई चार्ज वार्ज क्या होता है। उनको लगता था कि भाई जो जब चीज़ों को रब करते हैं तो कुछ इलेक्ट्रिक फ्लूइड है, कुछ फ्लूइड है जो एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में चला जाता है। तो उसको लगा अगर ये केस है तो जैसे मैं पानी को स्टोर कर सकता हूँ एक बीकर में, मैं इस इलेक्ट्रिक फ्लूइड को भी स्टोर कर पाऊँगा एक बीकर में। तो उसने क्या किया, एक ग्लास बीकर लिया, उसमें कुछ पानी डाला, उसको एक insulator पर रखा उसने ऐसे, बीच में कुछ conductor, कुछ वायर वायर लगाई और इस conductor को उसने एक स्टैटिक चार्ज जनरेटर के साथ, किस तरह से वो स्टैटिक चार्ज प्रोड्यूस कर रहा था फ्रिक्शन के कारण, उसके साथ जोड़ दिया ताकि कुछ इलेक्ट्रिक फ्लूइड स्टोर कर पाए इसमें। लेकिन बेचारे ने बड़ी फाइट मारी, कुछ भी स्टोर नहीं हुआ अंदर, कुछ भी नहीं उसको मिला अंदर, ठीक है। तो एक दिन हमारे भाई साहब ने क्या किया, गलती से बीकर को हाथ में पकड़ लिया, insulator की जगह उसने हाथ में पकड़ लिया और यहाँ से कंटिन्यूसली चार्ज सप्लाई करता रहा वो। उसने एक और गलती की, उसने कुछ देर के बाद यहाँ पे टच, टच कर दिया कहीं पे, तो उसको इतना तगड़ा शॉक लगा कि वो ऑलमोस्ट मरने वाला था। तो भाई साहब ने अनजाने में, जाने बिना एक capacitor बना दिया था। जब उसने यहाँ पे टच किया उसको तो capacitor डिस्चार्ज हो गया, बहुत जल्दी उसने बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज की और वो मरते मरते बचा, ठीक है। तो उस टाइम पे तो भाई साहब को समझ में नहीं आया कि क्या हुआ उसके साथ, लेकिन बाद में पता लगा कि भाई उसने एक ऐसा डिवाइस बना दिया जिसमें आप चार्ज को टिका सकते हो, यानी एनर्जी को स्टोर कर सकते हो और जब चाहे आप उस एनर्जी को यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कर्तव्य वर्तव्य के एनर्जी यूज़ करनी है तो आप एनर्जी जब चाहे वहाँ से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंस लाइडन टाउन में इसकी ईजाद हुई थी, इसकी इन्वेंशन वहाँ पे हुई थी, तो इसको leyden jar भी बोला गया और बाद में इसका नाम capacitor पड़ा, ठीक है। तो अभी हम दो चीज़ें देखेंगे, पहली बात कि भाई capacitor को बनाते कैसे हैं और दूसरी बात कि भाई capacitor किस प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है। और ये जो capacitor जिसने लोगों की रातों की नींद हराम करके रखी हुई है, हम देखेंगे कि बड़े ही सिंपल तरीके से इसको बनाया जाता है और बड़े ही सिंपल प्रिंसिपल पे काम करता है। और जब आप जानोगे तो आप जोर से अपने कान के नीचे लगाओगे अपने आप को कि भाई आप इतना डरते क्यों थे इससे, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि भाई capacitor को बनाते कैसे हैं। और capacitor को बनाना बड़ा ही आसान काम है। अगर आपके पास दो conductors हैं, उनके बीच में अगर आपने एक insulator रख दिया तो आपके पास capacitor बन गया, खत्म कहानी। बुशनब्रुक के केस में, वो जो प्रोफेसर के केस में, आपका हाथ ये conductor है, ग्लास में पानी वो conductor है और ये ग्लास इन दोनों के बीच में वो insulator है, तो आपके पास एक capacitor बन गया है। तो आजकल तो बहुत छोटे छोटे capacitor मिलते हैं, लेकिन उस टाइम में जो leyden jar था वो इस तरह का कुछ था।
ये एक conductor, ये एक और conductor और बीच में insulator, और ये था आपका leyden jar. इसमें आप स्टोर किया करते थे एनर्जी को, ठीक है। आजकल चाहे बहुत छोटे छोटे capacitor आ गए हैं, लेकिन प्रिंसिपल बनता ऐसे ही है वो भी, ठीक है। तो अभी आपको ये जान के थोड़ी शायद हैरानी भी हो कि हमारा ये जो छोटा सा खिलौना है leyden jar, ये उस ज़माने का आईफोन था। 1850 से पहले जितना भी लिटरेचर है उसमें शायद ही ऐसा कोई डिवाइस होगा जिसका जिक्र, जिसका मेंशन इससे ज़्यादा किया गया हो। इससे आपको थोड़ा आइडिया होगा कि भाई ये इन्वेंशन कितनी इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। तो जैसे हमने भी बोला कि भाई अगर आपके पास कोई दो conductors हैं, उन दोनों के बीच में अगर कोई insulator है तो आपने capacitor बना दिया। आपको जान के थोड़ी हैरानगी होगी कि अगर आप किसी insulator पर खड़े हैं, फॉर एग्जांपल लकड़ी के टुकड़े पर खड़े हैं और कुछ दूरी पे आपका दोस्त वो भी किसी लकड़ी के टुकड़े पर खड़ा है, तो आप दोनों भी capacitor हो, ठीक है। लेकिन सवाल ये है कि भाई क्या इस capacitor से मैं कुछ काम निकाल सकता हूँ? तो आंसर है नहीं। फॉर एग्जाम्पल आपने एक डैम बनाया, बांध बनाया, कंस्ट्रक्शन खत्म हो गया उसका, लेकिन जब तक उसमें पानी नहीं डालोगे तब तक उसमें से काम नहीं निकाल पाओगे आप, राइट। तो इसी तरह से इस capacitor में से काम निकालने के लिए आपको इसको चार्ज करना पड़ेगा। Battery के केस में जो डैम का पानी था वो केमिकल रिएक्शन में ऑलरेडी उसमें स्टोर है, जब आप सर्किट में लगाओगे उसको तो वो फटाफट काम देना शुरू कर देगा। लेकिन इस केस में, capacitor के केस में, इसमें से काम निकालने के लिए इसको आपको चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखते हैं कि भाई इस capacitor में से काम निकालने के लिए इसको चार्ज कैसे किया जाए। तो वो सिंपल है, यानी कि चार्ज करने के लिए अगर किसी तरह से आप एक conductor पे कुछ positive charge डाल सकते हो, उतना ही नेगेटिव charge दूसरे conductor पे डाल सकते हो, तो आपका capacitor चार्ज हो जाएगा। अब आप इस capacitor में से काम निकाल सकते हो, अब ये आपके काम आएगा। तो अभी इन conductors पे चार्ज देने के लिए आप रब अप करके कुछ फ्रिक्शन से कुछ स्टैटिक चार्ज प्रोड्यूस कर सकते हो और उन conductors पे डाल सकते हो। लेकिन सबसे आसान तरीका, सबसे ईजिएस्ट तरीका दो conductors पे इक्वल और अपोजिट चार्ज डालने का है। अगर आप उन दो conductors को एक battery के साथ जोड़ दें, battery जो नॉर्मली आप टॉर्च वॉर्च में यूज़ करते हैं घर में या फिर घड़ियों वड़ियों में यूज़ करते हैं, अगर आप दो conductors को उस battery के साथ जोड़ेंगे तो एक conductor पे पॉजिटिव Q चार्ज आ जाएगा और दूसरे conductor पे उतना ही नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। और जो जितना चार्ज इस पे आ रहा है वो डिपेंड करता है कि battery की वोल्टेज कितनी है, पोटेंशियल कितना है। और वीडियो के आखिर में पढ़ेंगे रिलेशनशिप क्या है पोटेंशियल और चार्ज के बीच में। लेकिन battery डालने से क्या होगा, आपका एक conductor पे कुछ positive charge आ जाएगा, उतना नेगेटिव चार्ज दूसरे conductor पे आ जाएगा, ठीक है। तो अब आता है इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। तो जब हम बोलते हैं कि भाई battery के कारण ये पॉजिटिव बन गया और ये नेगेटिव बन गया, तो वो चार्ज battery ने अपने अंदर से प्रोड्यूस नहीं किया है, battery ने क्रिएट नहीं किया, वो चार्ज battery ने पैदा नहीं किया है। Battery ने खाली एक ही काम किया यहाँ पे, battery ने कुछ नेगेटिव चार्ज इस conductor से मूव किया है इस conductor तक, खाली उतना ही काम किया है battery ने।
राइट। तो अब अगर ये पॉजिटिव बन गया और ये नेगेटिव बन गया Battery के कारण, तो इन दोनों के बीच में फील्ड आ जाएगी, electric field आ जाएगी। और अपने को पता है कि electric field क्या है, एनर्जी होती है उसमें, राइट। तो ये वाला जो एरिया है इसमें एनर्जी हो जाएगी, इसमें एनर्जी स्टोर हो जाएगी। और एनर्जी किसके बराबर होगी, जितना Battery ने काम किया है charge को यहाँ से यहाँ तक मूव करने के लिए। तो यही मेरा मतलब था स्टार्टिंग में जब मैंने बोला था कि भाई capacitor में एनर्जी स्टोर होती है, charge स्टोर नहीं होता। क्योंकि अगर आप गौर से देखो यहाँ पे, तो जितना charge इन दोनों conductors में Battery लगाने के पहले था, उतना ही charge इन दोनों conductors पे Battery लगाने के बाद भी है। आपने कुछ नया charge बाहर से लेके नहीं आए, आप कुछ नया charge स्टोर नहीं कर रहे हैं। खाली एक ही चीज़ हुई है इस केस में, वो ये है कि भाई कुछ charge इस conductor से इस conductor तक मूव किया है, आपने ट्रांसफर किया है, खाली charge की रीडिस्ट्रीब्यूशन हुई है, कोई नया charge लेके आप नहीं आ रहे हैं, राइट। तो capacitor में charge स्टोर नहीं होता, खाली एनर्जी स्टोर होती है, ठीक है। तो हमने भी जो बोला कि भाई capacitor एनर्जी स्टोर करता है, charge स्टोर नहीं करता, उसको एक एग्जांपल के थ्रू देखेंगे जो शायद आपको मदद करे। तो यहाँ पे मेरे पास एक कंटेनर है जिसके बीच में मैंने एक रबड़ का कुछ प्लेट लगा के रखा हुआ है जो इस कंटेनर को दो भाग में, दो पार्ट में डिवाइड करता है, और मैंने इसको पानी से फिल किया हुआ है दोनों तरफ, ठीक है। अज्यूम करते हैं कि एक लीटर पानी है इसके अंदर, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक पंप लगाता हूँ जो कुछ पानी यहाँ से यहाँ मूव करता है। अगर आप देखो अभी भी पानी एक लीटर ही है, पानी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन अभी इस एरिया में, इस पार्ट में पानी ज़्यादा हो गया। उसके कारण क्या होगा, ये जो रबड़ है आपका ये स्ट्रेच हो जाएगा, ऐसे स्ट्रेच हो जाएगा ये, और स्ट्रेच के कारण इसमें पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी। जितना ज़्यादा स्ट्रेच उतनी ज़्यादा पोटेंशियल एनर्जी। अगर मैं पंप को हटा दूँ तो ऐसा पानी को पुश करेगा वापस ये, ठीक है। तो इवन तो पानी उतना ही रहा है, लेकिन अभी पोटेंशियल एनर्जी आ गई है इसमें। Capacitor भी ऐसे कुछ काम करता है, ठीक है। यहाँ पे जो एनर्जी थी वो स्ट्रेच में स्टोर थी, capacitor के केस में जो एनर्जी स्टोर होती है वो फील्ड में स्टोर होती है, दोनों conductor के बीच में जो फील्ड होती है उसमें स्टोर होती है, ठीक है। तो एक बार आपने capacitor को charge कर दिया, उसके बाद उसमें से आप काम निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल काम निकालने के लिए Battery निकाल दो, यहाँ पे एक बल्ब लगा दो। जब बल्ब लगाओगे तो क्या होगा, नेगेटिव charge यहाँ जाने की कोशिश करेगा, यानी charge डिस्चार्ज होगा, और जो आपने एनर्जी यहाँ पे स्टोर की थी वो एकदम रिलीज होगी, जिसके कारण बल्ब जगेगा आपका, ठीक है। कैमरे के फ्लैश पे भी तो यही होता है, आप Battery के ज़रिए अपने capacitor को charge करते हो, जब आप फ्लैश यूज़ करते हो तो पूरे की पूरी जो एनर्जी है वो रिलीज़ हो जाती है, राइट। दोबारा से आपको Battery के ज़रिए capacitor को charge करना पड़ता है नेक्स्ट फ्लैश के लिए। तो ऐसा होता है काम, ठीक है। तो अब आंसर करते हैं मुद्दे का क्वेश्चन कि भाई capacitor किस प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है। तो मेरे पास एक रॉड है जहाँ पे मैंने कुछ नेगेटिव स्टैटिक charge फ्रिक्शन के थ्रू प्रोड्यूस किया है इसके ऊपर, ठीक है। अब मैं इसको टच करता हूँ एक conductor के साथ, <clears throat> तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ मूव करेंगे तो इस पर भी नेगेटिव charge आना शुरू हो जाएगा, लेकिन एक पॉइंट के बाद charge यहाँ से यहाँ मूव नहीं करेगा, जब दोनों का सेम पोटेंशियल हो जाएगा तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं उनको रिपेल करना शुरू कर देंगे, तो और चार्ज मूव नहीं होगा, राइट। तो अब अगर आपने conductor के ऊपर चार्ज डाला तो जाहिर सी बात है, ऑब्वियस सी बात है कि इसका पोटेंशियल भी होगा, डिपेंडिंग अपॉन आपने कितना चार्ज डाला। अगर बहुत ज़्यादा चार्ज डाला तो बहुत ज़्यादा पोटेंशियल होगा, तो अगर ज़्यादा पोटेंशियल है तो जल्दी डिस्चार्ज भी हो जाएगा ये, अगर कम पोटेंशियल है तो थोड़ा आहिस्ता डिस्चार्ज होगा, लेकिन डिस्चार्ज होगा ये, राइट। तो कुछ देर के बाद इसमें से चार्ज खत्म हो जाएगा इस पर, राइट। तो दो सवाल हैं यहाँ आपके। पहला सवाल ये कि भाई मैं क्या करूँ ताकि चार्ज इस पर टिके, और दूसरी बात कि मैं ऐसा क्या करूँ कि जितना मैं ट्रांसफ़र कर पाया था चार्ज यहाँ से यहाँ से, उससे ज़्यादा चार्ज ट्रांसफ़र कर पाऊँ, ठीक है। तो अभी हम मामा शकुनी की तरह एक शातिर चार्ज चलेंगे, जैसे अपने को जो दो सवाल पूछे थे हमने उसके आंसर्स मिल जाएंगे अपने को, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अभी एक पॉजिटिवली चार्ज conductor इसके पास लेके आऊँगा। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि भाई जो इलेक्ट्रॉन्स थे यहाँ पे वो इस तरफ मूव हो जाएंगे, यानी conductor ये पोलराइज हो जाएगा। इसके कारण दो चीज़ें होंगी। पहली बात तो ये जो positive charge है इस नेगेटिव चार्ज को यहाँ पे बांध के रखेगा ये, और दूसरी बात सिंस ये पोलराइज हो गया, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे मूव हो गए हैं, तो आप इस conductor पे एक्स्ट्रा नेगेटिव चार्ज अभी डाल पाएंगे, आप थोड़ा ज़्यादा चार्ज इस पे डाल पाएंगे। तो बस एक छोटी सी चेंज के कारण, जस्ट एक conductor positive charge conductor को पास में लाने से ही जो दो क्वेश्चन हमने पूछे थे उसका हल अपने को मिल जाएगा, उसको सोल्यूशन मिल जाएगा उसका अपने को, ठीक है। तो अब हम इस चीज़ को एक दूसरे नज़रिए से भी देख सकते हैं, पोटेंशियल के नज़रिए से भी देख सकते हैं, ठीक है। तो मेरे पास दो conductors हैं, एक पे पॉजिटिव Q चार्ज है, एक पे नेगेटिव Q चार्ज है, और दोनों बहुत दूरी पे हैं, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे हैं, ठीक है। अज्यूम करते हैं कि इन दोनों के बीच में potential difference कितना है, डेल्टा वी है। अब मैं क्या करता हूँ, इन दोनों conductors को पास में लेके आता हूँ, ठीक है। तो अब इस conductor के इसके पास होने के कारण इस conductor का जो पोटेंशियल है वो कम हो जाएगा। वो आप इजीली देख सकते हैं, क्योंकि एक पॉइंट पे पोटेंशियल क्या होता है, कितना काम करना पड़ेगा आपको एक positive test charge को इन्फिनिटी से वहां तक मूव करने के लिए। तो अब अज्यूम करो कि फॉर एग्जांपल ये अगर यहाँ पे नहीं है तो मेरे पास एक positive test charge है जो मूव कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली मेरे को कुछ काम करना पड़ेगा अगेंस्ट रिपल्शन, राइट। लेकिन अब अगर मैं इसके पास एक नेगेटिव चार्ज डाल देता हूँ, रख देता हूँ, तो ये नेगेटिव चार्ज उस positive test charge को अट्रैक्ट करेगा, तो मेरे को कम काम करना पड़ेगा, तो इसलिए इसका पोटेंशियल कम हो जाएगा। सिमिलरली इसके, इसके पास होने के कारण इसका पोटेंशियल बढ़ जाएगा, राइट। तो अब अगर इन दोनों के बीच में potential difference delta V hash है, तो आप इजीली देख सकते हैं कि ये potential difference इससे कम है, इवन दो चार्ज अभी भी सेम ही है, लेकिन potential difference आपने कम कर दिया, मतलब आप और चार्ज इस पे ऐड कर पाएंगे। तो ये रीज़न है कि capacitor काम करता है। जब आप एक चार्ज conductor को एक दूसरे के पास लेके आते हैं तो वो दोनों एक दूसरे के पोटेंशियल को चेंज करते हैं इस तरह से, ताकि potential difference उन दोनों के बीच में पहले से कम हो जाए और आप एक्स्ट्रा चार्ज डाल पाएँ उस पर, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि भाई capacitance क्या होता है, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे एक चार्ज capacitor है जिसमें यहाँ पे पॉजिटिव Q चार्ज है, यहाँ पे नेगेटिव Q चार्ज है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे अगर पॉजिटिव Q चार्ज है, यहाँ पे नेगेटिव Q चार्ज है, तो जाहिर सी बात है, ऑब्वियस सी बात है कि भाई यहाँ पे potential difference भी होगा, और potential difference किसके proportional होगा, charge के proportional होगा। यहाँ पे कितना charge है, यानी कि charge को इंक्रीज करो potential difference increase होगा, charge को कम करो potential difference decrease होगा। ये जाहिर सी बात होनी चाहिए, ठीक है। इसको हम एक और नज़रिए से देख सकते हैं, उल्टे नज़रिए से देख सकते हैं, ठीक है। जब हम Battery को लगाते हैं तो जैसे हमने देखा था Battery क्या करती है, सिंपल सिंपली charge move करती है एक conductor से दूसरे conductor में। फॉर एग्जांपल यहाँ से वो कुछ नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे मूव कर रही है और Battery तब तक मूव करती रहती है जब तक यहाँ पे जो potential difference है वो Battery के potential difference के बराबर ना हो जाए। फॉर एग्जांपल अगर आपने डेढ़ वोल्ट की Battery यहाँ पे लगाई है तो Battery तब तक charge move करती रहेगी जब तक यहाँ पे potential difference डेढ़ वोल्ट का ना हो जाए। तो कहने का मतलब ये है कि भाई जो charge है, यहाँ पे जो charge है वो किसके proportional होगा, वोल्टेज के, इस potential difference के, राइट। तो अभी हमारे पास दो इक्वेशंस आ गई जिसमें प्रोपोर्शनैलिटी का साइन है। तो हम जानते हैं कि जब भी इक्वेशन में प्रोपोर्शनैलिटी साइन आता है उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं एक इक्वालिटी के साइन से और एक कांस्टेंट से, राइट। और दोनों में से हम कोई सी भी इक्वेशन यूज कर सकते थे उसको रिप्लेस करने के लिए, लेकिन बहुत पहले जब लोगों ने चुना उन्होंने इस इक्वेशन को चुना। तो proportionality की जगह हम लिख सकते हैं इक्वालिटी और एक कांस्टेंट सी। सो क्या बन जाएगा, Q is equal to C V, ठीक है। और ये C क्या है, कांस्टेंट ऑफ proportionality, right. और इस C को capacitance बोलते हैं, ठीक है। अभी जो capacitance है इसको एक और नजरिए से भी देख सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ capacitance is Q by V, ठीक है। अब अगर यहाँ पे जो potential difference V जो है उसको मैं एक वोल्ट बना दूँ, वन वोल्ट बना दूँ, तो capacitance किसके बराबर हो जाएगा, charge के बराबर हो जाएगा, इस charge के बराबर हो जाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि हम capacitance को एक और तरीके से डिफाइन कर सकते हैं या देख सकते हैं कि भाई एक capacitor की capacitance का मतलब यह भी होता है कि एक वोल्ट potential difference के लिए मेरे को कितना charge चाहिए रहेगा, वो होती है capacitance capacitor की। ऑब्वियसली अगर capacitor की capacitance ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, एक वोल्ट potential difference के लिए मैं यहाँ पे ज़्यादा charge डाल सकता हूँ। और अगर आप देखो तो उसी के तो पीछे हैं हम लोग, राइट। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात इस क्वेश्चन में याद रखने वाली वो है कि भाई जो capacitor की capacitance है वो उसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करती है। फॉर एग्जांपल जिन conductor से आपने capacitor को बनाया उसकी शेप कैसी है, उन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, एंड सो ऑन। नेक्स्ट कुछ वीडियोस में डिफरेंट capacitors की capacitance निकालेंगे हम लोग, ठीक है। लेकिन अभी के लिए इतना याद रखिए कि ये उसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करता है, capacitance ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी है, राइट। फॉर एग्जांपल इन दोनों conductor के बीच में अगर मैं डिस्टेंस को बढ़ा दूं तो capacitance चेंज हो जाएगा, राइट। अगर आप देखो तो ये बहुत फायदेमंद है हमारे लिए कि capacitor की capacitance उसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करती है, क्योंकि तभी हम खेल पाएंगे capacitance के साथ, अपने फायदे के लिए उसको इंक्रीज कर पाएंगे, डिक्रीज कर पाएंगे, राइट। तो ये बहुत फायदेमंद है हमारे लिए, ठीक है। तो अगर आप देखो तो पूरा का पूरा खेल इस इक्वेशन का ही है। Q किसके बराबर होना चाहिए, C और V के प्रोडक्ट के बराबर होना चाहिए हमेशा। तो अगर आपको कुछ Q charge टिकाने का कहीं पे, तो अगर आप capacitor की capacitance को इंक्रीज कर देते हैं तो उस charge के लिए वोल्टेज डिक्रीज हो जाएगी। अगर आप capacitance डिक्रीज कर देते हैं तो सेम charge को टिकाने के लिए आपको ज़्यादा वोल्टेज चाहिए रहेगी, राइट। और अगर आपकी वोल्टेज सेम है और आप capacitance इंक्रीज कर रहे हैं तो आप ज़्यादा charge टिका पाएंगे, ठीक है। तो पूरा का पूरा खेल इस इक्वेशन में ही है, राइट। तो अभी capacitor को हम एक और नज़रिए से देख सकते हैं जो शायद कुछ लोगों को मदद करे। तो जो capacitor होता है वो मैकेनिकल सिस्टम में स्प्रिंग की तरह होता है। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे स्प्रिंग है, मैं कुछ फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ, मेरे को इसकी जो लेंथ है वो एक्स इंक्रीज करनी है, ठीक है। तो मैं हुक्स लॉ से जानता हूँ कि भाई जो फोर्स चाहिए रही होगी वो proportional किसकी होगी, इस एक्स डिस्टेंस के, और प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाकर मैं एक स्प्रिंग कांस्टेंट लगा सकता हूँ यहाँ पे, राइट। तो जो capacitance होती है वो स्प्रिंग कांस्टेंट की तरह होती है। तो F is equal to K X में आप फोर्स को मान सकते हैं वोल्टेज, स्प्रिंग कांस्टेंट को मान सकते हैं one by C, one by capacitance, और एक्स को मान सकते हैं आप charge, ठीक है। तो अभी आखिरी में देखते हैं कि भाई capacitance के यूनिट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो capacitance को हमने कैसे डिफाइन किया हुआ है, charge by potential, coulombs by volts. और कूलम्स बाई वोल्ट्स को हमने एक नया नाम दिया हुआ है फैरेड, माइकल फैराडे की याद में। तो एक फैरेड जो capacitance होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में नहीं देखोगे। तो जनरली रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप छोटी छोटी capacitance देखोगे, उनको मेजर करने के लिए छोटे यूनिट्स होंगे। माइक्रो फैरेड हो गया for example ten to the power minus six farad, या फिर पिको फैरेड हो गया ten to the power minus twelve farad, या फिर कोई और छोटे यूनिट्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतने, आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you so much, शुक्रिया।